Hello friends and welcome to Medprochek medical lectures और मैं हूँ आपका दोस्त प्रशांत। तो फ्रेंड्स, जो हमारा पिछला वीडियो था तो उसमें हमने अप्लाइड एनाटॉमी का जो syllabus copy था तो उसको एक्सप्लेन किया था, उसका डिस्क्रिप्शन हमने देखा था। तो भाई आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं अप्लाइड physiology. तो देखते हैं physiology में कौन सा कौन सा syllabus है, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो कि आपके लिए पढ़ने हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए physiology. तो एनाटॉमी के साथ साथ रहता है आपका physiology. तो जैसे एनाटॉमी के सिक्सटी आवर्स थे, थ्री आवर्स, सो सेम उसी प्रकार आपके physiology के भी सिक्सटी आवर्स है, यानी कि सिक्सटी और सिक्सटी वन ट्वेंटी आवर्स में आपको anatomy and physiology का स्टडी कंप्लीट करना है। अगर डिस्क्रिप्शन की बात करें तो एनाटॉमी में हमने क्या देखा था कि उसका जो माइक्रोस्कोपिक एंड जनरल स्ट्रक्चर है तो उसका study along with the structural changes with disease. तो physiology में हम क्या देखेंगे कि उनका नॉर्मल फंक्शन क्या रहता है और डिसीज़ होने के बाद किसी ऑर्गन को तो उसमें कौन से फंक्शनल चेंजेस आते हैं, तो ये हम physiology में देखते हैं। तो एनाटॉमी और physiology बेसिक डिफरेंस देखें, एनाटॉमी, स्ट्रक्चर, physiology यानी कि फंक्शंस। तो इस तरह से anatomy and physiology को बेसिकली डिफाइन किया जाता है। तो कंपोनेंट्स अगर देखें तो develop and understanding the normal functioning of various organ system, यानी कि हमारी बॉडी के जो वेरियस ऑर्गन सिस्टम्स है तो उनको नॉर्मल फंक्शनिंग देखा जाता है। तो फॉर एग्जांपल डाइजेस्टिव सिस्टम होगा तो डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा फंक्शन करता है, रिस्पिरेटरी सिस्टम नॉर्मली कैसे फंक्शन करता है, तो ये सारा हमको physiology में पढ़ना है। उसके बाद क्या है, relative contribution of each organ system toward the maintenance of homeostasis. अभी हीमोस्टेसिस क्या रहता है, हीमोस्टेसिस यानी कि अंदर का एक बॉडी का एनवायरनमेंट रहता है और बॉडी के बाहर का एनवायरनमेंट रहता है। तो फॉर एग्जांपल बॉडी के बाहर के एनवायरनमेंट में कितना भी चेंजेस हो, अंदर का जो एनवायरनमेंट है वो स्टेबल रहना चाहिए, और वो जो स्टेबल मेंटेन रहने की जी, मेंटेन रहने की जो प्रक्रिया है या फिर प्रोसेस है उसे हम हीमोस्टेसिस कहते हैं। हीमोस्टेसिस यानी कि to maintain the internal environment stable, outside के एनवायरनमेंट में कोई भी चेंज हो। फॉर एग्जांपल अभी टेम्परेचर का देख लो, विंटर चल रहा है तो विंटर में कितना टेम्परेचर आता है, ट्वेंटी सेवन आता है, या फिर तो ट्वेंटी फाइव के नीचे टेम्परेचर आता है हमारा एनवायरमेंटल टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर। अगर हम समर की बात करें तो समर में हमारा टेम्परेचर चला जाता है फोर्टी फाइव के आसपास। तो आप पर हमारे बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर वो कितना है, thirty seven degree Celsius, thirty seven point two degree Celsius. तो इस बात को हम कहते हैं होमोस्टेसिस, तो वो भी हम पढ़ने वाले। देन उसके बाद क्या है, describe the effect of alteration in function. For example अभी हमारा हार्ट है तो हार्ट में अटैक आ गया या फिर कुछ फंक्शनल चेंजेस हो गए, तो हार्ट में कौन से कौन से फंक्शनल चेंजेस देखने को मिल जाएगी डिसीज़ की वजह से। फॉर एग्जांपल हार्ट का कार्डियोमायोपैथी हो गया, उसका एक साइज पूरा बड़ा हो गया, तो हार्ट में कौन से फंक्शनल चेंजेस आएंगे, तो वो functional changes along with the disease वो हम स्टडी करेंगे। And apply the knowledge of physiology, physiological basis to analyse the clinical situation and therapeutic applications. तो पेशेंट को केयर देने में physiology का क्या क्या इंपॉर्टेंस है वो हम इस physiology के जो स्टडी है तो उसमें करने वाले। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हमारा कोर्स का आउटलाइन या फिर थ्योरी, कि थ्योरी our में क्या क्या पढ़ा जाता है। तो हम देखेंगे यूनिट, उसका टाइम और कंटेंट। तो पहला यूनिट है हमारा तो उस यूनिट का नाम है जनरल PHYSIOLOGY बेसिक कंसेप्ट। तो फ्रेंड्स PHYSIOLOGY का स्टडी थोड़ा डीप है as compare to anatomy. Anatomy थोड़ा ईजी जाता है पर PHYSIOLOGY थोड़ा हार्ड है क्योंकि फंक्शंस रहते हैं। तो PHYSIOLOGY का आपको अच्छे से स्टडी करना है तो आई विल रिकमेंडेड सेम्बुलिंगम का बुक। सेम्बुलिंगम का बुक बहुत अच्छा है, उसकी जो लाइनिंग्स है या फिर क्या बोलते हैं वर्डिंग्स है बहुत ईजी है, लाइन्स बहुत ईजी से और अच्छे से समझ में आती है और प्रोसेस पूरा डीप में दिया जाता है। अगर सेम्बुलिंगम तो एम बी बी एस वाले भी यूज़ करते हैं तो वो पूरा बुक है तो page to page M B B S वालों के लिए, हमारे नर्सिंग वालों के लिए उतना ही क्या तो नहीं है, हमको सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक से उसके निकालने हैं। तो सेम्बुलिंगम आपके लिए बहुत अच्छा है, अगर आप हेडिंग हेडिंग भी कर लो तो भी आप PHYSIOLOGY आसानी से पास हो सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं जनरल PHYSIOLOGY का first unit, that is the cell physiology. तो सेल क्या रहती है, टिश्यू क्या रहती है, मेम्ब्रेन्स क्या रहती है, तो इन सारे चीज़ों का स्टडी हम फर्स्ट यूनिट में करते हैं। तो इसमें हमारा जो टिश्यू रिपेयर है और फॉर्मेशन है तो इस पर क्वेश्चन आता है। देन बॉडी फ्लूइड के कंपार्टमेंट्स वगैरह, तो ये बेसिक चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो इसमें क्या क्या आता है तो ये पीडीएफ आप एक बार डाउनलोड कर लो और देखो कि जनरल PHYSIOLOGY में क्या क्या टॉपिक्स आते हैं। तो एक एक टॉपिक्स को कवर करते आपको जो आपका स्टडी है तो वो स्टडी स्टार्ट करना है। तो जनरल PHYSIOLOGY में बेसिक कंसेप्ट देखें तो हीमोस्टेसिस अभी हमने जो ऊपर देखा तो वो आता है और सेल PHYSIOLOGY आता है कि सेल में कौन से कौन से ऑर्गेनल्स रहते हैं, उनका फंक्शन क्या रहता है, और अपनी जो सेल मेम्ब्रेन रहती है तो सेल मेम्ब्रेन पर पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आता है। देन उसके बाद नेक्स्ट है that is the respiratory system. तो रिस्पिरेटरी सिस्टम में हमारा जो लंग्स है तो लंग्स का स्टडी एनाटॉमी में करते हैं, पर उसका जो फंक्शनल स्टडी अभी फॉर एग्जांपल हमारे जो लंग्स है तो लंग्स पर PHYSIOLOGY के जो क्वेश्चन है, फॉर एग्जांपल हमारे जो मसल या फिर रिस्पायरेशन के मसल रहते हैं तो वो कैसे हेल्प करते हैं, यानी कि वो कैसे सपोर्ट करते हैं ब्रीदिंग में, उस पर क्वेश्चन आता है। देन उसके बाद आपका जो ऑक्सीजन रहता है तो ऑक्सीजन का ट्रांसफर लंग्स से टिश्यू तक कैसे होता है, देन हमारे टिश्यू से लंग्स तक कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होता है, तो इस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन उसके बाद लंग्स पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखें तो लंग्स के फंक्शनल चेंजेस कौन से कौन से है, तो डिसीज़ पर अगर लंग्स को कोई डिसीज़ हो जाता है तो उसमें क्या क्या हो जाता है, निमोनिया क्या है, ट्यूबरकुलोसिस क्या है, तो इसमें कौन से कौन से लंग्स के साइन एंड सिम्टम्स है, तो ये हम रिस्पिरेटरी सिस्टम में पढ़ते हैं। देन हमारे जो लंग्स के नॉर्मल वॉल्यूम्स है तो वॉल्यूम्स का स्टडी हम रिस्पिरेटरी सिस्टम के अंडर करते हैं। देन उसके बाद क्या है, pulmonary circulation, then pulmonary ventilation, exchange of, अभी एक्सचेंज ऑफ गैसेस मैंने बोला था आपको, तो इस पर क्वेश्चन आता है। Then regulation of respiration, what is meant by respiration and regulation of respiration, factors affecting on the regulation of respiration. तो इस तरह से आपके पाँच मार्क के लिए आ, हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम से क्वेश्चन आता है। देन उसके बाद थर्ड चैप्टर है डाइजेस्टिव सिस्टम। तो डाइजेस्टिव सिस्टम अपना एलिमेंट्री कैनल का स्टडी रहता है। तो इसमें आपके लिए कुछ लिक्विड्स और उनके फंक्शंस इंपॉर्टेंट है। अगर माउथ में देखें तो अपना जो सलाइवा है तो सलाइवा के compositions, then regulation of secretion of the saliva, यानी कि हमारा जो सलाइवा या फिर एच सी एल है जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड रहता है हमारे स्टमक में रहता है, तो उसका सिक्रेशंस को कैसे रेगुलेट होता है, कौन से इवेंट से जिससे वो सिक्रेशन रेगुलेट होता है, तो उस पर क्वेश्चन आता है। देन डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में कौन से कौन से ऑर्गन आता है, उन पर टू मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकते हैं। देन पैंक्रियाटिक जूस है, उनका फंक्शन, देन लीवर और गॉल ब्लैडर, पैंक्रियाज, इन पर भी पाँच पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकते हैं। Then composition of the bile juice, अभी मैंने जो बताया कि बॉडी फ्लूइड्स, तो बॉडी फ्लूइड्स में सलाइवा इंपॉर्टेंट है। देन आपका एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारा जो स्टमक का रहता है तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और थर्ड वन है आपका पैंक्रियाटिक एंजाइम और अपना गॉल ब्लैडर का बाइल, तो ये चार आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उनके फंक्शंस अलॉन्ग विथ उनका सिक्रेशन कहाँ से होता है, कैसे होता है, ये आपको लिखना पड़ता है। तो मूवमेंट्स ऑफ एलिमेंट्री ट्रैक्ट, इस पर पाँच मार्क के लिए दो तीन बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो हमारे लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन से कौन से मूवमेंट्स होते हैं, तो उस पर पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आते हैं। देन उसके बाद फूड का एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म क्या रहता है, तो इस पर भी पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकते हैं। फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म तो फार्माकोलॉजी का है, पर डाइजेस्टिव सिस्टम अगर आपको अच्छे से पता है किस तरह से पूरा फंक्शन होता है, हम खाने के बाद फूड कहाँ पे जाता है, कहाँ पे उसका एब्जॉर्प्शन होता है, कैसे उसका मेटाबॉलिज्म होता है और डाइजेशन कैसे होता है, तो इन सारी चीज़ों का स्टडी डाइजेस्टिव सिस्टम में करते हैं। देन उसको उसके बाद हमारा fourth that is the lymphatic system and circulation. तो सर्कुलेशन में हमारा हार्ट का स्टडी आता है, तो हार्ट में कार्डियक साइकिल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या रहता है, कार्डियक आउटपुट क्या रहता है, उस पर कौन से कौन से फैक्टर्स अफेक्ट होते हैं। देन ब्लड प्रेशर क्या रहता है, ब्लड प्रेशर में देखें तो ब्लड प्रेशर के डेफिनेशन, उसके टाइप्स और factors affecting on the blood pressure, तो ऐसे क्वेश्चन है तो वो हमने कार्डियक साइकिल में या फिर हमारा जो लिम्फेटिक सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम है तो उस पर क्वेश्चंस आते हैं। देन उसके बाद है नेक्स्ट पाँच नंबर का unit that is the blood. तो ब्लड में देखें तो ब्लड के फंक्शंस आते हैं, R B C, W B C, पाँच पाँच मार्क के लिए नोट्स भी आ सकती है। देन उसके बाद उनके फंक्शंस, अभी इधर एक देख लो डब्ल्यू बी सी के टाइप्स और फंक्शन, ये भी बहुत बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है कि डब्ल्यू बी सी में क्या क्या रहता है, उसके फंक्शन क्या रहते हैं, प्लेटलेट कहाँ पे होती है, उनका नॉर्मल वॉल्यूम कितना रहता है, क्लॉटिंग टाइम क्या रहता है, पीटी क्या रहता है, इस पर कौन से फैक्टर्स अफेक्ट होने जाते हैं। देन सर्जरी के पेशेंट में क्यों करते हैं P T I N R test वगैरह, तो ये जो प्रैक्टिकल की बातें है तो इन पर क्वेश्चंस आता है। देन उसके बाद ये पाँच मार्क के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है clotting mechanism of the blood, यानी कि हमारा जो ब्लड क्लॉटिंग है तो ब्लड क्लॉटिंग कैसे होता है, उसका पूरा इंट्रिंसिक पाथवे, एक्सट्रिंसिक पाथवे, उस पर पूरा पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आता है। उसके बाद ब्लड में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके जो ब्लड्स के ग्रुप्स रहते हैं, तो ब्लड ग्रुप क्या रहते हैं। देन उसके बाद ब्लड ग्रुप से रिलेटेड कौन से कौन से डिसीजेस है, और जब हम पेशेंट को ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं तो उसमें एज ए नर्स हमारा क्या रोल रहता है, तो वो आपको आता है। देन होमोस्टासिस में वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन ये तो कुछ आता नहीं है, कोएगुलेशन फैक्टर्स में आता है, इससे इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक पाथवे, जैसे मैंने अभी अभी आपको बताया कि कोएगुलेशन का प्रोसेस पूरा आता है। ब्लड ग्रुप्स एंड टाइप्स पे भी पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आता है कि कौन से कौन से ब्लड ग्रुप रहते हैं, तो इस तरह से आपका ब्लड का चैप्टर है। देन उसके बाद सिक्स नंबर का है एंडोक्राइन सिस्टम। तो एंडोक्राइन सिस्टम में आपको सिर्फ अपनी जो ग्लैंड्स है तो ग्लैंड्स में इंट्रिंसिक कौन सी है, एक्सट्रिंसिक कौन सी है, ये पता होना चाहिए। और ईच ग्लैंड में कौन सा हार्मोन आता है और वो हार्मोन रेगुलेट कैसा होता है और उस पर्टिकुलर हार्मोन के चार या पांच आपको इंपॉर्टेंट फंक्शंस आने चाहिए। अभी एग्जांपल हो गया अपना टेस्टोस्टेरोन हो गया, तो टेस्टोस्टेरोन कहाँ से सिक्रेट होता है, उसको कैसे रेगुलेट किया जाता है और उसके फंक्शन क्या रहते हैं, हमारा थायराइड हार्मोन के फंक्शन क्या रहते हैं। तो इस तरह से आपको एंडोक्राइन सिस्टम से क्वेश्चन से आते हैं। देन उसके बाद हमारा जो ग्रोथ हार्मोन है तो ग्रोथ हार्मोन पर भी आपको ग्रोथ हार्मोन की जो डिसीज कंडीशन है तो उस पर अगर ज़्यादा हो गया तो क्या हो जाता है, ड्वार्फिज्म क्या रहता है, तो उस पर पाँच मार्क के लिए आ सकता है। देन एडिसन डिसीज़ क्या रहता है, जो हमारा रीनल ग्लैंड रहता है या फिर एड्रिनल ग्लैंड्स रहता है, तो कैटाकोलामाइंस का सिक्रेशन कम हो जाने की वजह से कौन सा डिसीज़ होता है, ए सी टी एस सिक्रेशन, उसे हम कहते हैं एड्रीनो कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। तो उस पर भी पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आते हैं। देन नेक्स्ट है हमारा सेंसरी ऑर्गन्स। अभी सेंसरी ऑर्गन्स का देखें तो आपको PHYSIOLOGY इंपॉर्टेंट है, हियरिंग का, यानी कि हम किस तरह से सुनते हैं, तो इसका इंपॉर्टेंट है। देन विजन का तो कुछ क्वेश्चन आता नहीं। देन टेस्ट का भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, स्मेल का भी कुछ एक क्वेश्चन आता नहीं। Then errors in the refraction, up, अपने जो आइज़ के मायोपिया रहता है, हाइपरोपिया रहता है, तो इस पर क्वेश्चंस आ सकते हैं। और स्किन के फंक्शन अगर देखें तो स्किन का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर रेगुलेशन रहता है, तो टेम्परेचर रेगुलेशन में हमारा स्किन कैसे अफेक्ट करता है या फिर कैसे हेल्प करता है, तो इस पर सेंसरी ऑर्गन में से क्वेश्चन आता है। तो दो मार्क के लिए आ सकता है, enlist the sensory organ along with their functions, तो दो मार्क के लिए या फिर पाँच मार्क के लिए सेंसरी ऑर्गन से क्वेश्चन आ सकते हैं। देन मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम, तो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम का अगर कंटेंट देखें तो बोन के फंक्शन हो गए। अभी बोन के फंक्शन देखें तो हिमेटोपोइसिस इंपॉर्टेंट फंक्शन है। देन उसके बाद जॉइंट एंड जॉइंट मूवमेंट्स है, तो पूरा एनाटॉमी में ऑलरेडी हमारा हो जाता है। देन स्केलेटल मसल की प्रॉपर्टीज़ कौन सी है, तो इस पर पाँच मार्क के लिए क्वेश्चंस आता है कि हमारे जो मसल्स है तो मसल्स की प्रॉपर्टीज़ कौन सी कौन सी है, और कार्डियक मसल क्या रहती है, स्मूथ मसल क्या रहती है, इनके बीच का जो डिफरेंस है, तो ये डिफरेंस आपके लिए हमारे मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम से आता है। देन रीनल सिस्टम है, रीनल सिस्टम में इंपॉर्टेंट है कि अपना जी F R, G F R यानी कि क्या, ग्राफियन फॉलिकुलर रेट, या फिर हमारा जो सॉरी ग्राफियन फॉलिकुलर रेट नहीं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट क्या रहता है, उस पर कौन से फैक्टर्स अफेक्ट होते हैं, तो इस पर क्वेश्चन आता है। देन हमारे जो मिक्चुरेशन का प्रोसेस रहता है, हमारा जो यूरिनरी ब्लैडर रहता है, तो कौन सी मसल रिलैक्स होती है, कौन सी में कॉन्ट्रेक्शन होता है, पैरासिम्पैथेटिक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का जो सप्लाई तो उधर कैसे रहता है, तो मिक्चुरेशन की प्रोसेस में आता है। Then regulation of renal function, इस पर तो कुछ आता नहीं है। देन उसके बाद अपना जो यूरिन फॉर्मेशन का पूरा प्रोसेस है, तो उस पर भी क्वेश्चन आता है कि किस तरह से हमारा यूरिन फॉर्म होता है, कौन से कौन से पार्ट्स रहते हैं हमारे नेफ्रॉन के और ईच पार्ट का क्या फंक्शन रहता है। तो इस तरह से अ, हमारा जो ब्लड प्रेशर रहता है, तो ब्लड प्रेशर मेंटेन करने में किडनी का क्या फंक्शन है, तो वो भी आपके लिए रीनल सिस्टम में इंपॉर्टेंट है। देन और एक important that is the R A S, उसे हम रास सिस्टम कहते हैं। रास सिस्टम यानी क्या, रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम। तो पाँच मार्क के लिए रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आए या फिर ना आए, पर रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे जाकर आपको डाययूरेटिक्स का स्टडी करना है फार्माकोलॉजी में, तो आर ए एस आपको आना चाहिए। तो अभी टाइम है, तो आर ए एस का स्टडी रीनल सिस्टम में ऑलरेडी आपको करना पड़ेगा या फिर इंपॉर्टेंट है। देन हमारा जो टेंथ नंबर का चैप्टर है that is the reproductive system. तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में अगर देखें तो मेंस्ट्रुअल साइकिल पे क्वेश्चन आता है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के कौन से कौन से अपने साइकिल से या फिर उसमें कौन से कौन से फेजेस है, देन उसका हार्मोन्स का इफेक्ट क्या रहता है, यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जो ट्वेंटी एट डेट, डेट का डेज का रहता है तो उसमें कौन से कौन से हार्मोन्स अफेक्ट करते हैं, तो ये हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आ जाता है। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखें तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आता है स्पर्मेटोजेनेसिस। तो स्पर्मेटोजेनेसिस पर पाँच मार्क के लिए प्रोसेस पूछा जा सकता है, जो ऑलरेडी हमारा हो चुका है, हमारे जो ट्वेल्थ के बायोलॉजी स्टूडेंट है आप सभी, तो आपका ऑलरेडी हो चुका है। देन उसके बाद ये फीमेल में फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस क्या रहता है, इम्प्लांटेशन क्या रहता है, तो पाँच पाँच मार्क के लिए इस पर भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था रिप्रोडक्टिव सिस्टम। देन उसके बाद है नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम physiology में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो साइनेप्स है, साइनेप्स पे क्वेश्चन आता है। Then mechanism of transfer of the neurotransmitter from one nerve end to another. Then आपका जो मसल कॉन्ट्रैक्शन रहता है सार्कोमेर, हमने ऑलरेडी एनाटॉमी में इस पर बात की थी कि सार्कोमेर को हम पढ़ने वाले हैं अपने physiology में। तो सार्कोमेर में क्या क्या प्रोसेस है, उसका physiology फंक्शंस कैसा रहता है, तो ये सारे टॉपिक्स आपके नर्वस सिस्टम में से आते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखें तो structure and function of the neurons, कि न्यूरॉन्स के कौन से कौन से टाइप्स रहते हैं, उसके पार्ट्स कौन से कौन से, माइलिन शीथ क्या रहती है, नोड ऑफ रैनवियर क्या रहते हैं, एक्सॉन टर्मिनल्स क्या रहते हैं, सेल बॉडी क्या रहती है। तो ये जो सारा है ये आपको आना चाहिए नर्वस सिस्टम में। Then function of the brain, brain के कौन से कौन से फंक्शन है, फंक्शनल एरियाज कौन से, कौन से एरिया का क्या पर्टिकुलर फंक्शन है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देन ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम क्या है, मोटर नर्वस सिस्टम क्या है, सेंसरी नर्वस सिस्टम क्या है, पेरिफेरल, ऑटोनॉमिक, सिंपैथेटिक, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देन उसके बाद देखें तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है आपके हाइपोथैलेमस पे कि फंक्शन ऑफ हाइपोथैलेमस, यानी कि हाइपोथैलेमस के क्या क्या फंक्शन है। तो हमारा हंगर रेगुलेट करता है, थर्स्ट रेगुलेट करता है, तो बहुत सारे हाइपोथैलेमस के फंक्शन है, टेम्परेचर रेगुलेट करता है। तो हाइपोथैलेमस का स्ट्रक्चर और फंक्शन आपके दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। Then function of the cranial nerves, तो इसमें पाँच मार्क के लिए क्वेश्चन आता है कि आपके जो ट्वेल्व क्रैनियल क्रैनियल नर्व्स है तो उनको आपको इनलिस्ट करना है और उनके फंक्शंस लिखने हैं। देन उसके बाद अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है, तो नेक्स्ट टॉपिक तो कुछ नहीं, then reflexes of C S F formation. तो अपना जो नर्वस सिस्टम का नेक्स्ट टॉपिक हमने देखा था दैट इज़ द रिफ्लेक्सेस और अपना सी एस एफ फॉर्मेशन। तो रिफ्लेक्सेस में रिफ्लेक्स एक्शन जो अपने ट्वेल्थ में ऑलरेडी पढ़ा था कि अगर फॉर एग्जांपल किसी गर्म चीज़ पे हाथ रख दिया तो हमारा हाथ क्या हो जाता है, पीछे हम उसको खींच लेते हैं, तो इसको हम रिफ्लेक्सेस कहते हैं। तो रिफ्लेक्स एक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
Then C S F का फॉर्मेशन, सी एस एफ का जो आपका कंपोजिशन रहते हैं और सी एस एफ का फंक्शन क्या क्या रहते हैं, तो पाँच मार्क के लिए सी एस एफ पर क्वेश्चन आता है। देन उसके बाद उसका सर्कुलेशन वगैरह वो हमने ऑलरेडी एनाटॉमी में क्लियर कर लिया है, या फिर एनाटॉमी में देख लेंगे, हमने ऑलरेडी वीडियो भी हमारे चैनल पे डाला है कि सी एस एफ का कैसा रेगुलेशन होता है, देन उसका सर्कुलेशन कैसे होता है। पाँच मार्क के लिए सी एस एफ पर क्वेश्चन आता ही आता है। So friend this is all about the physiology and physiology का आपका जो syllabus है। देन बिब्लियोग्राफी देख सकते हैं, अगर आप में से आपकी जो लाइब्रेरीज है कॉलेज की, अगर उसमें ये बुक्स अवेलेबल है, सेम्बुलिंगम तो बेस्ट है क्योंकि सेम्बुलिंगम में आंसर फाइंड करने में बहुत सारी आसानी है, क्योंकि इधर जैसा अपना syllabus copy है, syllabus copy में जैसे यूनिट है, फॉर एग्जांपल अभी रीनल सिस्टम हो गया, रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, उसके ऊपर देखें तो अपना मस्कुलोस्केलेटल हो गया, सेंसरी ऑर्गन्स हो गया, एंडोक्राइन हो गया, तो इसमें जैसे हमारा यूनिट है तो सेम्बुलिंगम में सेम यूनिट वाइज आपको स्टडी देखने को मिल जाएगा। और ये जो सारे पॉइंट्स है, एक ना एक पॉइंट अपने को सेम्बुलिंगम में देखने को मिल जाएगा। सेम्बुलिंगम थोड़ा बड़ा बुक है पर उसमें बहुत अच्छी तरीके से बहुत सिंपल वे में सारी सारी चीज़ें एक्सप्लेन है। बुक बड़ा है तो उसको स्किप कर देना, that is not good way to study. तो आपको क्या है, बुक कितना मोटा है ये नहीं देखना, उसमें इन्फॉर्मेशन कितनी अच्छी से दी है, कितनी आसानी से दी है, अगर एक बार रीड करोगे तो आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा। तो इस तरह से आपका सेम्बुलिंगम का बुक है, तो परचेस कर लो। अगर परचेस नहीं करना है तो ऑनलाइन पीडीएफ अवेलेबल है, जो अपनी जेरोक्स कॉपी की दुकान है तो वहाँ पे जाओ, जेरोक्स निकाल लो। अगर जेरोक्स नहीं निकाल ले तो अपनी जो लाइब्रेरीज है कॉलेज की, तो कॉलेज की लाइब्रेरीज में सेम्बुलिंगम का जो बुक है आपके लिए अवेलेबल रहने वाला है, तो बुक लो और अपना स्टडी स्टार्ट करो। तो friend this is all about physiology. तो एनाटॉमी का syllabus copy का जो वीडियो है वो हमने ऑलरेडी किया है, उसका डिस्क्रिप्शन अगर आपको या फिर डिस्क्रिप्शन लिंक में डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने दिया है, क्योंकि अभी तक आपने एनाटॉमी का देखा या नहीं देखा मेरे को पता नहीं, जिन्होंने देखा है उनके लिए अच्छा है, जिन्होंने नहीं देखा तो एक बार जाओ और एनाटॉमी का वीडियो देख लो कि उनमें कौन सा कौन सा पॉइंट्स है, syllabus copy anatomy की कैसी है। और anatomy and physiology combine study start करो। फॉर एग्जांपल एक दिन आपने कार्डियक का हार्ट एनाटॉमी में हार्ट पढ़ लिया तो दूसरे दिन उसका फंक्शंस कर लो। रेगुलेट रेगुलेशन रखो अपने स्टडी में, या एनाटॉमी और PHYSIOLOGY में कॉम्बिनेशन के साथ स्टडी करो, आपका बहुत अच्छे से स्टडी हो जाएगा एनाटॉमी और PHYSIOLOGY दोनों का। तो सिक्सटी आवर्स है आपके एनाटॉमी के और सिक्सटी आवर्स है आपके PHYSIOLOGY के, तो स्टडी करना आपके हाथ में, आप स्टार्ट कर लो, क्योंकि एटीन जनवरी को अपना पहला एग्जाम रहने वाला है anatomy and physiology का। So friend this is all about syllabus copy. अभी एनाटॉमी और PHYSIOLOGY का तो हो गया है, तो हमारा जो नेक्स्ट सब्जेक्ट है that is sociology and psychology, तो हम उनका भी कवर कर लेंगे। तब तक आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव आपको लगा है मेरे को पता है। अगर आपको अच्छा लगा है ऑलरेडी तो वीडियो को लाइक करो, कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताओ, कुछ डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में बताओ और चैनल को सपोर्ट करो फ्रेंड्स। Thank you.